मार्गस्य नेतारं भेत्तारं कर्मभूभृतां ज्ञातारं विश्वतत्त्वानां वंदे तद्गुणलब्धये। अथ चतुर्थोऽध्यायः। अब चौथा अध्याय है। भवप्रत्ययो वधिर्देव नारकाणामित्येवमादिश स्वसकृत देव शब्द उक्तस। तत्र न ज्ञायते के देवाः कतिविधा इति वा तन्निर्णयार्थमाह। पहले अध्याय में भवप्रत्ययो वधिर देव नारकाणाम, वहाँ पर देव शब्द पहली बार आया था। फिर अन्य स्थानों पर भी देव शब्द आया, तो देव शब्द एक से अधिक बार आ चुका है, तो ये जान, जानकारी नहीं हो पाई कि वो देव हैं कौन अथवा कितने प्रकार के हैं। तो इसका निर्णय करने के लिए उमा स्वामी आचार्य कहते हैं, देवाश्चतुर्निकायाः। देव चार निकाय वाले होते हैं, अर्थात देवों के चार समूह होते हैं। देवगति नाम कर्मोदय सत्यभ्यंतरे हेतु बाह्य विभूति विशेषात द्वीपाद्रि समुद्रादिषु प्रदेशेषु यथेष्टं दिव्यन्ति क्रीडन्ति ते देवाः। देव की परिभाषा बताया आचार्य पूज्यपाद स्वामी ने कि देवगति नाम कर्म के उदय में वो अंतरंग हेतु है, उस कर्म का उदय रूप अंतरंग हेतु उपस्थित होने पर बाह्य विभूति विशेषात, बाह्य विभूति विशेष के कारण द्वीप, अद्रि अर्थात पर्वत और समुद्र आदि में ऐसे प्रदेशेषु, ऐसे स्थानों पर यथेष्टम दिव्यंती क्रीडंती, इच्छा अनुसार जो क्रीड़ा करते हैं वे देव होते हैं।
महाराज जी हमेशा देवों के लिए क्रीड़ा के बारे में क्यों बोला जाता है?
वो सुखोपभोग में मग्न रहते हैं ना, इसलिए उनके वो प्रवृत्ति चलती रहती है।
स्वयं प्रभा देवी के विषय में ऐसा है कि महापुराण में उल्लेख है, सामान्यतः देवी की मृत्यु पर नई देवी आ जाती है और देव की मृत्यु पर नया देव आ जाता है, लेकिन स्वयं प्रभा ने किसी अन्य देव को स्वीकार नहीं किया था। वो छह माह तक का अंतराल होता है उत्कृष्ट, दोनों की आयु के बीच में इतना अंतराल हो सकता है। तो ये प्रमाणित हुआ कि वो अन्य देव को या अन्य देवी को नियोग से तो प्राप्त करते हैं, लेकिन और आगे कुछ करें या ना करें ये उन पर निर्भर करता है। बहुत्व निर्देशस्तद अंतर्गत भेद प्रतिपत्त्यर्थ। देवा ये जो बहुवचन दिया देवाह, इससे सूचित होता है कि देव एक प्रकार के नहीं है, अनेक प्रकार के हैं। ये चार भेद तो हैं ही है देव देवों के, लेकिन उनके और भी भेद हैं। आदितस्त्रिषु पीतांत लेश्याः। अब उन चार निकायों में जिनके नाम भवनवासी, व्यंतर, ज्योतिष्क और वैमानिक है, इनमें प्रारंभ के जो तीन निकाय हैं, अर्थात जो तीन समूह हैं, उनमें पीतांत लेश्या जो देव पाए जाते हैं वे पीत पर्यंत लेश्या वाले होते हैं। यानी भवनवासी, व्यंतर और ज्योतिष के देव कृष्ण, नील, कापोत और पीत, इन चार लेश्याओं वाले होते हैं। पीतांत यानी पीत पर्यंत उनकी लेश्याएँ होती हैं। तो फिर ये कृष्ण नील कापोत लेश्या कैसे हो सकती है देवों में? तो उसका उत्तर है कि भवनत्रिक में जो जन्म लेते हैं वो अपर्याप्त अवस्था में अशुभ लेश्या के धारी होते हैं और पर्याप्तक होने पर उनकी पीत लेश्या हो जाती है।
दशाष्ट पंच द्वादश विकल्पाः कल्पोपपन्न पर्यन्ताः। दस, आठ, पाँच और बारह भेद कल्पोपपन्न। कल्पों में जिनका उपपाद हुआ है, वहाँ पर्यंत, कल्प पर्यंत ये भेद इस तरह से होते हैं। भवनवासियों के दस भेद, अष्टविकल्पा व्यंतराह, आठ भेद व्यंतरों के, पाँच भेद ज्योतिष्कों के और बारह भेद वैमानिकों के। पर वैमानिक देव सारे के सारे इतने भेद वाले हों ऐसा नियम नहीं है। पर वैमानिकों में कल्पोपपन्न जो वैमानिक है, स्वर्ग में जिनका उपपाद जन्म हुआ है, उन वैमानिक देवों में ये बारह भेद होते हैं। कल्पातीत की बात नहीं है यहाँ पर। पुनरपि तद विशेष प्रतिपत्त्यर्थमाह। अब फिर से देवों के भेदों की जानकारी के लिए चौथा सूत्र कह रहे हैं कि देव ऐसे दस प्रकार के भी होते हैं। इंद्र सामानिक त्रायस्त्रिंश पारिषदात्मरक्ष लोकपालानीक प्रकीर्ण का भी योग्य किल विशिकाश्चैकशः। एकशः यानी जो चार भेद है देवों के, उनमें प्रत्येक भेद में ये दस उत्तर भेद पाए जाते हैं। भवनवासियों में भी ये दस प्रकार के भेद होते हैं। व्यंतर, ज्योतिष और कल्पवासियों में भी ये दस भेद होते हैं। अपवाद सूत्र में बताएँगे कि कौन से भेद कहाँ नहीं होते, वो आगे बताएँगे। तो इनमें अन्य देवा साधारण अणिमादि गुण योगादिंदंती इति इंद्राः। अन्य देवों में जो अणिमा आदि गुण असाधारण है मतलब जो अन्य देवों में सामान्य रूप से ये गुण नहीं होते, ऐसी विशिष्ट विक्रिया की क्षमता इंद्रों के पास होती है। तो इसलिए इंदनात इति इंद्राह, ऐसी विक्रिया से जो ईंधन करते हैं वे इंद्र कहलाते हैं।
यानी इतनी विशिष्ट विक्रिया के वो स्वामी होते हैं, वो इंद्र कहलाते हैं। आज्ञैश्वर्य वर्जितम यत् समान आयुर्वीर्य परिवार भोगोपभोगादि तत्समानम तत् तस्मिन् समाने भवा सामानिका। फिर आज्ञा जो इंद्र के पास आज्ञा देने की एक विभूति है और ऐश्वर्य जो इंद्र के पास ठाट बाट है, उनके सिवाय ये आज्ञा और ऐश्वर्य के अतिरिक्त सामानिक देवों में सब कुछ समान होता है। दो को छोड़कर जिनमें इंद्र के समान सब कुछ पाया जाता है, वो देव सामानिक कहलाते हैं। महत्तराह, वो बड़े बड़े देवों से भी बड़े होते हैं। पितृ गुरु उपाध्याय तुल्य, जैसे कोई पिता हो, गुरु हो अथवा शिक्षक हो, उनके समान उन सामानिक देव सम्मानित होते हैं। मंत्री पुरोहित स्थानीयाः त्रयस्त्रिंशाः त्रयस्त्रिंशदेव त्रयस्त्रिंशाः। मंत्रियों मंत्रियों के समान और पुरोहित के समान जो इंद्र के साथ होते हैं, वे तैंतीस की संख्या में ही होते हैं, इसलिए उनका नाम त्रायस्त्रिंश। त्रायस्त्रिंश का अर्थ मंत्री और पुरोहित। किसके? किसी राजा के नहीं, बल्कि देवराज के, इंद्र के। फिर
त्रायस्त्रिंश ये संख्या का नाम है।
त्रयस्त्रिंशत त्रयस्त्रिंशत का अर्थ तैंतीस, और उसमें होने वाले तैंतीस संख्या में जो होते हैं उनका नाम त्रायस्त्रिंश बन गया व्याकरण से।
यानी
जैसे विमाने भवा वैमानिका, विमान में होने वाले वैमानिक कहलाते हैं, वैसे तैंतीस होने वाले त्रायस्त्रिंश कहलाते हैं। वयस्य पीठमर्द सदृशाः परिषदि भवाः पारिषदाः। वयस्य अर्थात मित्र के समान, पीठ मर्द यानी ऐसे पीठ पर हाथ रखने वाले जो दोस्त होते हैं उनके सदृश परिषदि भवा, इंद्र की सभा में होने वाले वे देव पारिषद कहलाते हैं। पारिषद। आत्मरक्षा शिरो रक्षोपमाना। फिर आत्मरक्ष जो देव होते हैं वे शिरोरक्षोपमाना।
जैसे राजा के बॉडीगार्ड्स होते हैं ना, वैसे ही। और आजकल मंत्रियों के कमांडोज होते हैं, वैसे ही आत्मरक्ष देव होते हैं। अर्थ चरारक्षक समानाः लोकपालाः। अर्थ चरारक्षक समाना का अर्थ होता है जो अर्थ का चरण होता है, यानी जो वहाँ देवगति का ठाट बाट है, उसका जो देवों तक चरण होता है, अर्थात वो ठाट बाट जिनके माध्यम से सुरक्षित रहता है, व्यवस्थित रहता है, वो लोकपाल कहलाते हैं। लोक का अर्थ यहाँ पर देवलोक हैं, तो देवलोगों को ये सब ठाट बाट देते रहते हैं, बड़े जो भी वैभव जिसको आवश्यक है और जिसका जितना पुण्य है उसको वही वैभव ये लोग देते हैं, लोकपाल। लोकपाल लोकम पालयन्ति इति लोकपाला, लोगों की रक्षा करते हैं इसलिए लोकपाल कहलाते हैं। पाल का अर्थ रक्षा होता है, पालन करना यानी रक्षण करना, पोषण करना यानी उसको बड़ा करना। पालन पोषण किया, माँ बाप ने बच्चों का पालन पोषण किया, तो पालन का अर्थ रक्षण किया और पोषण यानी उनको बड़ा किया, ये अर्थ होता है। और चार ही होते हैं लोकपाल, चार होते हैं, एक इंद्र के साथ चार लोकपाल होते हैं, सोम, यम, वरुण और कुबेर। पदात्यादीनि सप्त अनेकानि दंडस्थानीयानि, और प्यादे वगैरह सात प्रकार की जो सेनाएँ होती है वो दंडस्थानी यानी, अब वो भी इंद्र का वैभव है, पूरी सेना रहती है, सात प्रकार की सेना रहती है। पदातिक यानी पैदल चलने वाले, फिर घुड़सवार, गजारोही हाथी पर चलने वाले, अश्वारोही घुड़सवार हो गया, फिर रथारोही, फिर अश्वरथारोही और गजरथारोही, ऐसे सात प्रकार के वो सेना के वो हिस्से होते हैं, अंश होते हैं, उनको अनीक कहते हैं।
अब इसमें एक नियम है कि अगर कोई सम्यक दृष्टि जीव देव पर्याय को प्राप्त करता है तो वो इन सातों में ही उत्पन्न होता है। अंत के तीन में नहीं हो सकता। अंत के तीन कौन से हैं? प्रकीर्णक, आभियोग्य और किलविषिक। इनमें सम्यक्त्वी जीवों की उत्पत्ति नहीं होती, धवला की प्रथम पुस्तक में आया है। प्रकीर्ण का पौर जान पद कल्पा। प्रकीर्णक का अर्थ होता है जो नगर में बिखरे हुए मकानों में रहने वाले लोग, उनके समान। आभियोग्य दास समाना, वाहन आदि कर्मणि प्रवृत्ता, अंते वासिस्थानीय। आभियोग्य जो होते हैं, वो दास के समान होते हैं। वाहन आदि का रूप उनको धारण करना पड़ता है तो उन कार्यों में अथवा उस कार्य में वो प्रवृत्त रहते हैं। अंतेवासी स्थानीय, बिल्कुल एक नौकर के समान, जैसा वो बड़े देव उनसे कहेंगे, ऐसा कर लो, ऐसा कर लो, सब वैसा ही उनको करना पड़ता है। ऐरावत हाथी अभियोग्य है, जिस पर इंद्र तीर्थंकर को लेकर सुमेरु पर्वत जाता है, वो हाथी देवगति का आभियोग्य जाति का देव है। लेकिन बस ये बात ज़रूर है कि एक बार जिस हाथी पर तीर्थंकर विराजमान हो गए, वो निकट भव्य होता है, ज़्यादा भटकने का काम नहीं होता उसका। वो तीर्थंकर के साथ यही है कि वो जिस घोड़े पर बैठते हैं, जिस हाथी पर बैठते हैं, वो सारे प्राणियों का उद्धार करते चलते हैं। वो कोई है निमित्त नैमित्तिक संबंध है और बड़ी भारी शक्ति है भगवान की। निमित्त रूप में वो एक बहुत बड़े उपादान है, स्वचतुष्टय से उपादान है, पर चतुष्टय से निमित्त है, असाधारण निमित्त है। तीर्थंकर जैसे निमित्त कौन हो सकते हैं? प्रत्येक तीर्थंकर असंख्यात जीवों का कल्याण करते हैं और असंख्यात मनुष्यों में एक जीव तीर्थंकर होता है। बहुत बड़ी बात है। किल विषम पापम येषाम अस्तिते किल विषाह। फिर किलविष जाति के जो देव होते हैं वो कुछ ऐसे पाप करके आते हैं कि उनको इंद्रों की सभा के अंदर स्थान नहीं रहता उनका, उनको सभा से बाहर रहना पड़ता है। किलविष जाति के देव होते हैं। किलविषिक।
तीन नीचे के नीच गोत्र वाले देव है क्या?
नीच गोत्र नहीं है, बस अशुभ कर्म है थोड़ा उदय में। गोत्र तो देवगति में एक ही है, उच्च गोत्र, और नरक गति में एक ही है, चाहे वो सम्यक दृष्टि हो, मिथ्या दृष्टि हो, नीच गोत्र। मनुष्य और तिर्यंच में दोनों गोत्र होते हैं। तिर्यंचों में जन्मतः नीच गोत्र होता है, फिर कालांतर में सं, गोत्र संक्रमण कभी हो जाए तो हो जाए। त्रिलोकसार में गोत्र संक्रमण का भी एक प्रकरण आया हुआ है, उस पर दृष्टिपात करना अपेक्षित है। अब ये दस विकल्प चारों निकायों में समान रूप से होते हैं, ऐसा अभिप्राय कोई ग्रहण कर सकता है, लेकिन न करे इस उद्देश्य से आचार्य महाराज कहते हैं कि ये जो दस भेद हैं, इनके बारे में एक अपवाद सूत्र है। यानी एक निर्देश ऐसा है आगम में कि ये दस भेद चारों निकायों में नहीं होते, दो में होते हैं, दो में नहीं होते। तो जिनमें नहीं होते उनका कथन करते हैं। त्रयस्त्रिंश लोकपाल वर्ज्या व्यंतर ज्योतिष्का। त्रयस्त्रिंश और लोकपाल से वर्जित व्यंतर और ज्योतिष्क होते हैं। यानी भवनवासी और कल्पवासी में दसों भेद होते हैं, व्यंतर और ज्योतिष्क में आठ भेद होते हैं। पूर्वयोर द्विंद्राह, पहले की जो दो निकायें हैं, भवनवासी और व्यंतर, इनमें जो भेद बताए ना, उसमें संख्या दी है, दस तो भवनवासी के भेद होते हैं, आठ व्यंतरों के भेद होते हैं। तो दस भवनवासियों में और आठ व्यंतरों में एक एक के दो दो इंद्र होते हैं। जैसे भवनवासी के जो दस भेद हैं, आगे आने वाले हैं सूत्र, तो उनमें जैसे असुर कुमार है, असुर कुमार देवों का एक इंद्र नहीं होगा, दो इंद्र होंगे। नाग कुमार देवों का एक इंद्र नहीं होगा, दो होंगे। लेकिन नाग कुमार का एक इंद्र प्रसिद्धि को इसलिए प्राप्त है इस काल में क्योंकि उसने भगवान का उपसर्ग निवारण किया था। देखो, भगवान की कृपा से कीर्ति हो गई ना उसकी। अब वो दूसरा जो नाग कुमार का इंद्र है, उसका नाम भी बहुत कम लोग जानते हैं। अभी बता रहे हैं, सबके नाम बता रहे हैं।
तद यथा भवनवासिषु तावद असुर कुमाराणाम द्वौ इंद्रौ। भवनवासियों में असुर कुमारों के दो इंद्र होते हैं, चमरो वैरोचनश्च। चमरेंद्र और वैरोचन, ये दो इंद्र हैं। नागकुमाराणाम, नागकुमारों के दो इंद्र कौन है? धरणो, एक धरणेंद्र है, और दूसरे भूतानंदश्च, भूतानंद है। विद्युत कुमाराणाम हरिसिंहो हरिकांतश्च। विद्युत कुमार देवों का के दो इंद्र, एक हरिसिंह और दूसरे हरिकांत। सुपर्ण कुमाराणाम, फिर सुपर्ण कुमारों के इंद्र, सुपर्ण यानी सुंदर पंखों वाले, जो फेरीज बोलते हैं ना, परियाँ, और उनके जो मेल होते हैं फेरीज के, उनको ग्नोम बोलते हैं, ग्नोम। तो वो पंखों वाले थे। अब वो परी कथाओं में ये सारी चर्चा आती है, लेकिन यहाँ पर ये भी बताया कि भवनवासियों के अंतर्गत ऐसे देव पाए जाते हैं। इनको गरुड़ कुमार भी कहते हैं, पंखों वाले। सुपर्ण, सुंदर है पर्ण यानी पंख जिनके। इनके दो इंद्र कौन है? वेणुदेव और वेणुधारी। अग्निकुमाराणाम अग्निशिखोग्निमाणवश्च। अग्निकुमार देवों के दो इंद्र अग्निशिख और दूसरे अग्निमाणव। वातकुमाराणाम वैलंब प्रभंजनश्च। वातकुमार देवों के इंद्रों के नाम है वैलंब और दूसरे प्रभंजन। स्तनित कुमाराणाम सुघोषो महाघोषश्च। स्तनित कुमारों के दो इंद्र में एक सुघोष है और दूसरे महाघोष है, क्योंकि स्तनितम मेघ गर्जितम, स्तनित शब्द का अर्थ होता है बादलों की गड़गड़ाहट, मेघ गर्जना। उदधि कुमाराणाम, इनको मेघ कुमार भी बोलते हैं स्तनित कुमारों को। उदधि कुमाराणाम जलकांतो जलप्रभश्च। फिर उदधि कुमार यानी समुद्र, उदधि का अर्थ समुद्र होता है, तो जो समुद्र देव हैं उन समुद्र देवों के दो इंद्रों के नाम, एक जलकांत और दूसरे जलप्रभ। द्वीप कुमाराणाम पूर्णो विशिष्टश्च। द्वीप कुमार देवों के एक इंद्र का नाम है पूर्ण और दूसरे इंद्र का नाम है विशिष्ट।
दिक्कुमाराणाम अमित गतिरमित वाहनश्चेति। दिक्कुमार देवों के इंद्रों के नाम है अमित गति और अमित वाहन। ये दस प्रकार के भवनवासी हो गए। तो दो दो इंद्र हो गए। तो दो दो इंद्र होने से बीस इंद्र हो गए।
पांचवी में व्यंतर और ज्योतिष के आठ भेद बोले हैं और तीसरी गाथा में पाँच भेद ज्योतिषों के बोले हैं।
नहीं, वो तो ज्योतिषकों के पाँच भेद बोले, लेकिन वो इंद्रादि जो भेद है, वो एक अलग व्यवस्था के तहत है।
नहीं, यहाँ आठ, पांचवी गाथा में आठ
वो तो सही बात है, वहाँ पर त्रायस्त्रिंश और लोकपाल नहीं है, व्यंतर और ज्योतिष्क में। तो फिर इन दोनों में जितने भेद हैं, विशेष रूप से व्यंतरों में अपन आठ भेद देखें तो किन्नर, किमपुरुष आदि आठ भेद हैं। लेकिन उनमें, किन्नरों में त्रायस्त्रिंश और लोकपाल नहीं होंगे तो बाकी के आठ होंगे। ये कथन था। फिर ज्योतिष के जो पाँच भेद हैं, वो ठीक है। सूर्य, चंद्रमा, ग्रह, नक्षत्र और तारक, ये पाँच भेद हैं। लेकिन ज्योतिष में त्रायस्त्रिंश और लोकपाल नहीं होंगे। इसका अर्थ ये हुआ कि बाकी आठ तो होंगे। नहीं रहा है समझ में?
हर एक के आठ।
भेद और उपभेद हो गए।
सूर्य के हर एक के आठ नहीं कह रहे, ज्योतिष में नहीं कह रहे, क्योंकि ज्योतिष में सूर्य प्रतिंद्र है और फिर चंद्र इंद्र है तो फिर भेद तो हो ही गया ना, पाँच में से दो को तो इंद्र और प्रतिंद्र पद प्राप्ति है, अब बाकी तीन में वो विभाग कर लो शेष का, तो शेष कितने बचे हैं? सात। अब उन सात में से भी जो प्रतिंद्र पद होता है, अब प्रतिंद्र पद के विषय में जम्बूदीव पण्णत्ति संगहु में विशिष्ट जानकारी दी है, जो सामान्यतः अपने को कहीं पढ़ने नहीं मिलती है, वो जानकारी वहाँ दी हुई है। <clears throat> वो जानकारी देख ही लेते हैं। ये प्रतीन्द्र कौन होते हैं, इसकी जानकारी होना आवश्यक है, ऐसा अभी हमें लग रहा है, क्योंकि जब बात निकल ही पड़ी है तो फिर ये प्रतीन्द्र के विषय में अनजान होकर के इस स्वाध्याय से लौटना आह्लादकारी तो नहीं हो सकता, इसलिए उसको निकालते हैं। क्योंकि प्रतीन्द्र का परिचय अन्य ग्रंथों में प्राय उपलब्ध नहीं है तो इसलिए अपन इस ग्रंथ में देख रहे हैं। प्राकृत ग्रंथ है।
इंद्र के वैभव, उपभोग, परिभोग, सौभाग्य तथा श्रेष्ठ रूप का वर्णन करने के लिए कौन समर्थ है, अर्थात कोई नहीं। महाप्रभाव से संयुक्त, महाकांति से शोभित वह सौधर्म इंद्र तीनों लोक में सारभूत, आश्चर्यजनक एवं अद्भुत सांसारिक सुख को भोगता है। उस सौधर्म इंद्र का वह महान तपयुक्त पुण्य का संचय संयम से उत्पन्न हुआ होता है। यानी सौधर्म इंद्र पूर्व भव के महान मुनिराज होते हैं। उसका वर्णन हज़ार करोड़ वर्षों के द्वारा भी नहीं किया जा सकता। अब प्रतिंद्र की बात कर रहे हैं, ध्यान से सुनने योग्य है।
इंद्रपुरी से पूर्व दिशा में अनेक योजन जाकर स्वयं प्रभ नामक एक दिव्य विमान है। सुवर्ण और रत्नों से निर्मित अत्यंत आश्चर्यजनक, विचित्र और वल्लभी युक्त वलभी युक्त प्रासादों से संयुक्त तथा अविनश्वर स्वभाव वाली शोभा से अथवा भवनों से संपन्न वह विमान इंद्रपुरी के समान प्रभा वाला है। उस विमान में सोम नाम से प्रसिद्ध कीर्ति वाला महाप्रभावशाली एवं सुंदर रूप से संपन्न ऐसा उस इंद्र का सामानिक प्रतीन्द्र रहता है। सौधर्म स्वर्ग के लिए एक विशेष कथन है कि सौधर्म स्वर्ग में जो इंद्र का प्रतीन्द्र होता है, वह दस प्रकार के देवों में से सामानिक देव होता है। ये स्मरण में रखना है। और उसका नाम भी सोम बताया यद्यपि सोम नाम एक लोकपाल का भी है। फिर नीचे लिखा है, सामाणियो सुरुवु पड़ी इंदु तस्य इंदस्य। अद्दुट्ठा कोड़ियो अच्छरसाणम च तस्य सोमस्य। अग्महिसी महिषीयो चतुरो नायव्वा सपरिवाराओ। उस सोम प्रतीन्द्र की साढ़े तीन करोड़ अप्सराएँ और सपरिवार चार अग्रदेवियाँ होती हैं। प्रतीन्द्राणी चार होती हैं और उन चार प्रतिन्द्राणियों के परिवार भी होते हैं। इंद्राणियों को घेर करके जो देवियाँ रहती हैं, वो इंद्राणी के परिवार की देवियाँ मानी जाती हैं। इंद्र के परिवार की देवी इंद्राणी है और इंद्राणी के परिवार की देवियाँ जो उनकी सेवा में रहती है, वो हैं।
प्रतीन्द्र का परिवार इंद्र से आधा जानना चाहिए। इस प्रकार व्रत एवं संयम से युक्त पुण्य व तप के संचय से वे सामानिक देव भास्वर उत्तम रूप को धारण करने वाले प्रतीन्द्र होते हैं। ये सौधर्म स्वर्ग की व्यवस्था बताई है। सामानिक देव भी लोकपालों के सदृश होते हैं। अत्यंत आश्चर्यकारक रिद्धि से युक्त तथा अत्यंत आश्चर्यकारक रूप एवं कीर्ति से संयुक्त वे देव अतिशय आश्चर्यकारक तप से ही उत्पन्न होते हैं। यानी ये हो गया कि इंद्र और सामानिक यहाँ के संयमी और तपस्वी होते हैं, वहाँ जाकर के उत्पन्न होते हैं। सौधर्म इंद्र की बात है और उनके साथ के जो प्रतीन्द्र हैं उनके लिए। शेष इंद्रों के लिए नहीं कह रहे हैं ये, अभी सौधर्म की बात चल रही है। पुनः उत्तर श्रेणी में असंख्यात योजन दूर जाकर ईशान कल्प की सीमा स्वरूप दंड के समान अत्यंत दिव्य वेदिका स्थित है। एक बाउंड्री है, सौधर्म स्वर्ग इस तरफ़ है, दक्षिण तरफ़ है, ईशान स्वर्ग उत्तर दिशा में है। उत्तर दिशा में स्थित बत्तीस श्रेणीबद्धों में अठारहवें ईशान नामक श्रेष्ठ श्रेणीबद्ध विमान में ईशानेन्द्र निवास करते हैं। उस ईशान इंद्र के भी लोकपाल, सात अनेक और पारिषद देव होते हैं। सौधर्म इंद्र की अपेक्षा यह विशेषतया महारिद्धि से संयुक्त होता है ईशान इंद्र। सौधर्म से भी ज़्यादा ऐश्वर्य ईशान इंद्र के पास होता है।
रिद्धि अधिक होती है, उसके भी सामानिक देवों का प्रमाण चौरासी हज़ार है। माने इंद्र, सौधर्म इंद्र के सामानिक देव भी चौरासी हज़ार है, ईशान इंद्र के सामानिक देव भी चौरासी हज़ार है। श्रीमती सुसीमा, वसुमित्रा, वसुंधरा, ध्रुवसेना, जयसेना, सुसेना और प्रभासंती, प्रभावंती, ये आठ ईशान इंद्र की इंद्राणियाँ हैं। सौधर्म इंद्र की भी आठ इंद्राणी होती है। तो अपन एक ही इंद्राणी का नाम जानते हैं, बाकी का तो सब शास्त्रों में है। तो शची का नाम इसलिए जानते हैं क्योंकि भगवान की सेवा, देखो भगवान की सेवा से कितना यश प्राप्त हो गया। ईशान विमान से असंख्यात योजित जाकर पश्चिम दिशा में सर्वतोभद्र नाम का एक दूसरा दिव्य विमान है, सुवर्ण रजत से निर्मित तथा नाना मणियों की किरणों से प्रकाशमान। उस विमान में यम नामक महात्मा देव निवास करता है। वह उक्त इंद्र का प्रथम लोकपाल है। सौधर्म विमान में जिस प्रकार सोम लोकपाल रहता है, उसी प्रकार अनुपम शोभा वाला वह यम लोकपाल भी सामानिकों और चार अग्रदेवियों से संयुक्त वहाँ रहता है। पुनः इंद्रक विमान से असंख्यात योजन जाकर रत्नों से रंग बिरंगे सुभद्र नामक देव विमान में कुबेर नाम का दूसरा लोकपाल ईशान इंद्र का प्रतीन्द्र होता है। अब आप देखिएगा, सौधर्म इंद्र में सामानिक देव प्रतीन्द्र था और ईशान इंद्र में कुबेर प्रतीन्द्र है। तो ये प्रतीन्द्र संबंधी जानकारी कुछ विशेष थी तो हमने आपके सामने रख दी।
और यम लोकपाल ईशान स्वर्ग का यम लोकपाल।
हम्म? हाँ वो तो ठीक है, उसमें कोई बात नहीं। सोमलोक, सोम तो सौधर्म इंद्र का प्रतीन्द्र का नाम सोम है, वो सामानिक है, ऐसा पढ़ा था अपन ने। और फिर उधर ईशान स्वर्ग के जो प्र, वैसे तो चार लोकपाल होते हैं, सोम, यम, वरुण और कुबेर।
तो यहाँ पर सौधर्म इंद्र का जो प्रतीन्द्र है, वो सोम लोकपाल न होकर के सोम नाम का सामानिक देव है। चौरासी हज़ार सामानिक देवों में से एक सोम है। और उधर ईशान इंद्र के साथ क्या है कि उनके यहाँ पर जो लोकपाल है, कुबेर, वो प्रतीन्द्र है। तो लोकपाल केवल चार होते हैं तो उनमें से प्रतीन्द्र है। अब देखो व्यंतरों के इंद्रों के नाम देख लेते हैं। व्यंतरेष्वपि किन्नराणाम द्वाविंद्रौ किन्नर किम पुरुषश्च। व्यंतरों में किन्नरों के दो इंद्र होते हैं, किन्नर और किम पुरुष। किम पुरुषाणाम सत्पुरुषो महापुरुषश्चीति। किम पुरुष के दो इंद्र होते हैं, सत्पुरुष और महापुरुष। महोरगाणा अतिकायो महाकायश्च। महोरग देवों के दो इंद्र होते हैं, अतिकाय और महाकाय। गंधर्वाणाम गीतरतिर गीत यशाश्च। गंधर्वों के जो दो इंद्र हैं, उनमें से एक का नाम है गीत रति और दूसरे इंद्र का नाम है गीत यशा। यक्षाणाम, यक्षों के दो इंद्र, पूर्णभद्र माणिभद्रश्च। पूर्णभद्र एक नाम है और दूसरा नाम है माणिभद्र। मणिभद्र नहीं है, मणिभद्र क्षेत्रपाल जी का नाम है, माणिभद्र इंद्र का नाम है। राक्षसानाम भीमो महाभीमश्च। राक्षसों के इंद्रों के नाम है भीम और महाभीम। यहाँ पर राक्षस का अर्थ रावण वंश वाले नहीं, राक्षस वंश वाले नहीं, ये देवों की बात चल रही, व्यंतरों की बात चल रही। भूतानाम प्रतिरूपो प्रतिरूपश्च। भूत देवों के जो इंद्र हैं उनके नाम है प्रतिरूप और दूसरे के नाम अप्रतिरूप। पिशाचानाम कालो महाकालश्च। पिशाचों के जो इंद्र है वो काल और महाकाल है। तो जब देवों का वर्णन अपन जैन शास्त्रों से पढ़ते हैं तो ऐसा प्रतीत होता है कि इतर संप्रदायों में जो मान्यताएँ हैं, कुछ यहाँ पर वो नाम एक जैसे मिलते हैं, कई नाम एक जैसे प्रतीत होते हैं। जैसे पावागढ़ में जो महाकाली देवी का मंदिर है, जब अपन इतिहास में जा कर के देखते हैं अथवा इधर तिलोई पन्नत्ती में देखते हैं, तो महाकाली जो है श्रेयांसनाथ भगवान की शासन यक्षी देवी है।
तो चारों ओर अगर अपन आगम की दृष्टि से दृष्टिपात करते हैं तो सर्वत्र जैनत्व का अंश दृष्टिगोचर होता है। अब देव शब्द को सुन के ही अगर किसी का पारा चढ़ जाए तो उसको तो हम करुणा का पात्र मानते हैं कि भाई ऐसा कैसा प्रशिक्षण प्राप्त किया है कि देव शब्द सुनते ही अंदर आग सुलगने लग जाती है। अरे भाई, जब सत्वेशु मैत्री कह रहे हैं, सब प्राणियों के प्रति मित्रता का भाव आपको प्राप्त करना है, तब आप ध्यान में जा सकते हैं। तो फिर ये ये विचार कहाँ से आता है? कोई बात नहीं, अगर आगम से देखेंगे तो विचार में सुधार भी आ सकता है। ज्ञान मार्ग से चलो तो कषाय हट जाएगी, कषाय मार्ग से चलो तो ज्ञान हट जाएगा, सीधा सा हिसाब है।
स्वर्ग के देव को ही देव मानते हैं, मोक्ष वाले देव मालूम ही नहीं।
हम्म?
स्वर्ग में जो देव है उसको ही वो देव स्वरूप लिया है, मोक्ष में देव उनको मालूम ही नहीं।
नहीं, मोक्ष में जो देव है वो तो परमात्मा है।
हाँ, वो उनको मालूम ही नहीं, अरिहंत भी मालूम ही नहीं।
इतर
हाँ, इतर संप्रदाय।
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। क्या पता कौन वहाँ से आकर के जिन शासन का ध्वज ऊपर उठा दे, इसलिए अपन किसी के बारे में कुछ कह नहीं सकते। आचार्य विद्यानंदी जी ने कहाँ से कहाँ एकदम मोड़ा ले लिया और फिर महान आचार्य हो गए।
न्याय
पहले तो वो इतर संप्रदाय में थे,
ब्राह्मण।
ब्राह्मण थे। तो ये तो प्राणी मात्र का धर्म है ना, जिन शासन सबके लिए है, किसी वर्ग विशेष के लिए थोड़ी है। और वो तो श्रद्धा के बदलने की बात है। धर्म आत्मा की वस्तु है, शरीर की वस्तु नहीं है। जाति का संबंध शरीर से है। जातिर देहाश्रिता दृष्टा। पूज्यपाद आचार्य महाराज ने समाधि तंत्र में लिखा है कि जाति देहाश्रित रहती है, वो बदल नहीं सकती, आप लाख कोशिश कर लो। वो जो प्राप्त हो गई देहाश्रित, जब तक देह है तब तक वो जाति जाती रहेगी। लेकिन धर्म, धर्म तो आत्माश्रित है। तो प्राणी मात्र को जिनेंद्र प्रणीत, सर्वज्ञ प्रणीत धर्म को अंगीकार करने का अधिकार है। और उसमें जिसकी जितनी मर्यादा है, जो जितनी क्षमता रखता है या जितनी पात्रता रखता है, उतना आगे बढ़ सकता है।
पात्रता पुरुषार्थ से बदल सकते हैं।
आ, कुछ पात्रताएँ देहाश्रित होती है तो उसमें नहीं बदला जा सकता। जैसे चांडाल है वो मुनि दीक्षा को प्राप्त नहीं हो सकते।
क्यों अभी उनके परिणाम ठीक है, भगवान ने ही बोला है, लेकिन परिणाम बहुत भद्र परिणामी है। आसन्न भव्य उनका सब बर्ताव है, और जैन कुल में जन्म लिया और कुछ भी मीन्स आचरण भी एकदम खराब है, तो थोड़ा शरीर आश्रित वो जैन है इसलिए मुनि दीक्षा, ये हमको हजम नहीं होता हमेशा।
नहीं, आप असली में धर्म को और जाति को मिश्रित कर रहे हैं ना, इसलिए ऐसी समस्या आ रही है। जाति का अर्थ है नो कर्म और धर्म जो है वो भाव है। तो उसको जो नौकर्म प्राप्त हुआ है, वो खराब थोड़ी हो जाएगा। जो नौकर्म मिल गया है, सो मिल गया है। अब वो न जाने कब से चली आ रही है वो जो शुद्ध परंपरा है, वहाँ उसने उस त्रिवर्ण में जन्म धारण किया है। तो वर्ण के अंतर्गत बहुत सारे कुल होते हैं, वंश होते हैं। ते खत्तीय कुल ज़्यादा तिलोकसार में एक गाथा आती है, वो क्षत्रिय कुलों में उत्पन्न हुए। इसका मतलब हुआ कि क्षत्रिय तो वर्ण हो गया और कुल का अर्थ वंश हो गया। भिन्न भिन्न कर्म है वो। कौन से कौन से कर्म कहाँ कहाँ काम कर रहे हैं, ये अगर अपन देखें तो फिर समझ में आता है कि हाँ ऐसा चल रहा है ये। कुछ नाम कर्म का योगदान है, कुछ नाम कर्म की जो उत्तर प्रकृति है, गति नाम कर्म और जाति नाम कर्म, इनका भी उसमें योगदान है और साथ में गोत्र नाम, गोत्र कर्म का भी उसमें योगदान है। तब जाकर के एक वो तैयार होता है, एक मॉडल। एक श्लोक आया ना रत्नकरंड श्रावकाचार में।
जिसमें ये शब्द आता है ना, मातंग, पहले ही अध्याय में है।
सम्यक दर्शन संपन्न मातंग
ये बात। सम्यक दर्शन संपन्न मपि मातंग देह जम, देवा देवम विदुर्भस्म गूढ़ांगारांत रौजसम। मातंग के शरीर में जन्मी हुई कोई आत्मा है और वो यदि सम्यक दृष्टि है तो उसको गणधर देव देव कहते हैं, यानी आराध्य कहते हैं उसको। पर गूढ़ांगारांत रोजसम, कैसी अवस्था है उनकी? दृष्टांत ये दिया कि जैसे गूढ़ अंगार है उसके समान है, उसका जो अंदर में तेज है वो उस देह से आच्छादित है, यानी जैसे राख के नीचे अंगार होते हैं वो स्थिति उसकी है। देवा देवम विदुर भस्म गूढ़ांगांग गूढ़ांगार रांत रौजसम, माने भस्म में ढके हुए अंगार के अंतरंग तेज के समान वो चांडाल है। यानी वो राख तो राख है, शरीर नहीं बदल सकता, तो इसलिए मुनि दीक्षा का निषेध है। फिर और इस पर विशेष विचार ज्ञानीजन कर सकते हैं, पर अभी जितना सामान्य रूप से अपने को ज्ञान प्राप्त है उसके अनुसार ये नियम है।
ये सारे जो हमने सबके बीस इंद्र के नाम या परीख इंद्र के वगैरह बताए, ये सारे अपने महाशांति मंत्र के समय आते हैं।
शांति विधान में आते हैं, शांति विधान में ये भेद आते हैं और महाशांति मंत्र में नाम भी आते होंगे।
हाँ, नाम आते हैं सारे।
बिल्कुल ठीक है, अच्छी बात है।
और वो नाम अलग अलग है।
जितने सम्यक दृष्टि है सबको शामिल करो ना अपन।
आपने वो जो मणिभद्र बोला, माणिभद्र बोला ना, वो उसमें मणिभद्र ऐसे।
मणिभद्र क्षेत्रपाल जी का नाम है और माणिभद्र इंद्र का नाम है, तो दोनों में अंतर है।
इंद्र सम्यक दृष्टि है, सब इंद्र सम्यक दृष्टि।
हम्म, नियम से सम्यक दृष्टि है और सारे जितने समवसरण में जाने वाले देव हैं सारे सम्यक दृष्टि।
और वो प्रियंतम प्रियंतम ऐसे
प्रियंतम प्रियंतम। प्रिय भाव रखे हमारे प्रति,
हाँ। वैसे ही शांति
हमसे प्रीति रखें, या इस विधान में सम्मिलित होकर प्रीति को प्राप्त हो। यक्षाणाम पूर्णभद्रो माणिभद्र, ये तो पूरा हो गया। काय प्रविचारा आ ऐशानाथ। अब देवों में जो देव और देवियों का जो संबंध होता है तो उसके विषय में कह रहे हैं कि ऐशान स्वर्ग पर्यंत भवनवासी, वानव्यंतर, ज्योतिष्क और कल्पवासियों में सौधर्म और ऐशान, यहाँ तक जो देव देवियों का संबंध होता है काय प्रविचार रूप रहता है, जैसे मनुष्यों में होता है वैसा। शेषाः स्पर्श रूप शब्द मनः प्रविचाराः। फिर जो शेष हैं, ऊपर वाले जो देव हैं, उनमें कैसा होता है संबंध? कल्पवासिन स्पर्शाश्च रूपंच शब्दश्च मनश्च स्पर्श रूप शब्द मनांसि तेषु प्रविचारो येषान्ते स्पर्श रूप शब्द मनः प्रविचाराः। कथम अपि संबंध आर्षा विरोधेन। क्या सुंदर शब्द है। पूज्यपाद आचार्य बोलते हैं कि कैसे संबंध जोड़ेंगे कि कौन से देव किस प्रकार से संबंध रखते हैं देवियों के साथ। तो नीचे के तो बता दिए, भवनवासी, व्यंतर, ज्योतिष और सौधर्म स्वर्ग और ईशान स्वर्ग वाले, इनका तो वर्णन कर दिया। अब ऊपर जो कल्पवासी हैं और आगे वाले, उनका वर्णन कैसे करना? तो आर्षा विरोधे न, आर्ष से विरोध न पड़े उस प्रकार, आर्षा विरोधेन यानी आगम के अनुसार वर्णन जोड़ लेना। कैसे जोड़ना? कुत? तो कहते हैं सानत कुमार माहेंद्र योर देवा देवांगना स्पर्श मात्रादेव पराम प्रीतिम उपलभन्ते। सानत कुमार और माहेंद्र स्वर्ग के जो देव हैं, तीसरे और चौथे स्वर्ग के जो देव हैं, वो देवियों के स्पर्श मात्र से प्रीति को प्राप्त हो जाते हैं। तथा देव्यों भी, उसी तरह देवियाँ भी। ब्रह्म ब्रह्मोत्तर लांतव कापिष्ठेषु देवा दिव्यांगनानां श्रृंगाराकार विलास चतुर मनोज्ञ वेश रूपावलोकन मात्रादेव परम सुखमाप्नुवन्ति। अब फिर उसके बाद ये तीसरे और चौथे की बात हो गई कि वो स्पर्श मात्र से प्रीति को प्राप्त होते हैं, पर उससे ऊपर पांचवें, छठे, सातवें और आठवें स्वर्गों में वो रूप को देखकर ही संतुष्ट हो जाते हैं। उनको छूने की आवश्यकता नहीं होती है। फिर शुक्र महाशुक्र शतार सहस्रारेषु देवा देववनितानां मधुर संगीत मृदु हसित ललित कथित भूषण रवश्रवण मात्रादेव पराम प्रीतिमास्कंदन्ति। नौवे।